इंडियन प्रीमियर लिग, IPL में खिलाडियों के प्रदर्शन का असर वर्ल्ड कप के लिए चुनी जाने वाली भारतिय टीम पर नहीं पड़ेगा भारतिय कप्तान विराट कोहली की नजर में मानना है इस तरह के विशलेशन अतिवादी है टीम इंडिया 2-13 मार्च तक आस्ट्रेलिया के खिलाफ 5 मैच की वनड़े सीरीज खेलेगी इसके बाद भारतिय खिलाडी 23 मार्च से होने वाले IPL में हिस्सा लेंगे इंग्लेंड में इस साल 30 माई से वर्ल्ड कप होना है इस तरह का विशलेशन अतिवादी विराट विराट ने रिशब दिनेश को लेकर नहीं खोले पते क्या IPL में प्रदर्शन के आधार पर भारत दिनेश कार्तिक और रिशब पंत में से किसी एक को वर्ल्ड कप में अपने दूसरे वे केटकी पर के और पर चुन सकता है कप्तान कोहली ने कहा IPL का एक अच्छा मैच किसी भी वर्ल्ड कप के संभावित के लिए कोई अंतर नहीं पैदा करेगा हम मजबूत टीम होने पर ही वर्ल्ड कप जीत सकते हैं भारतिय कप्तान उन्होंने कहा हमें एक मजबूत टीम की जरूरत है IPL के शुरू होने से पहले ही हमें यह बिल्कुल स्पष्ट करने की जरूरत है कि हम वर्ल्ड कप के लिए टीम में किस-किस खिलाडी को चाहते हैं उन्होंने कहा यदि एक या दू खिलाडियों के लिए IPL का एक सत्र अच्छा नहीं डाता है तो इसका मतलब यह नहीं है कि वे वर्ल्ड कप के टीम से बाहर हो गए हैं विराट चौथे नंबर पर भी बल्ले बाजी के लिए तैयार विराट जरूरत पढ़ने पर चौथे नंबर पर भी बल्ले बाजी के लिए तैयार हैं विराट ने कहा मैंने कई बार चौथे नंबर पर बल्ले बाजी की है इस कारण मेरे खेल पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा मेरे खेलने का तरीका वहीं होगा जैसा नमबर 3 पर होता है मैं किसी भी परिस्थिती में बल्ले बाजी कर सकता हूँ वर्ल्ड कप में चाओ थे नमबर पर बल्ले बाजी करने का मौका मिलेगा तो मुझे खुशी होगी